हेलो फ्रेंड्स, मेरे सिंपल फूड चैनल में आपको स्वागत है। आज हम simple foods में रमज़ान इफ्तार स्पेशल सोयाबीन कबाब कैसा बनाते हैं देखेंगे। रेसिपी देखने के बाद आपको पसंद आएगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, कैसी लगेगी कमेंट ज़रूर करके बता दीजिए। अब तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसके लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मैं अपलोड करेगी तो वीडियो आप सबसे पहले देख सके। सोया चंक्स कबाब बनाने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत है देखेंगे। सोया चंक्स कबाब बनाने के लिए 100 ग्राम सोया चंक्स ले ली हूँ मैं। ये सोया चंक्स को 20 मिनट तक गर्म पानी में भिगो के रख के इसमें से एक्स्ट्रा वाटर निचोड़ के निकाल देंगे। तीन से चार टेबलस्पून बेसन आटा ले लेंगे। ये बाइंडिंग के लिए आप ये नहीं डालना चाहे तो बेसन मैदे का भी यूज़ कर सकते हैं। एक मीडियम साइज बारीक कटा हुआ प्याज, एक टीस्पून बारीक कटी हुई अदरक, एक टीस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन। आप ये नहीं डालना चाहे तो पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ले लीजिए। थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ता, छः से आठ पुदीने के पत्ते, छः से आठ हरी मिर्च। आप तीखा ज़्यादा पसंद करेंगे तो हरी मिर्ची थोड़ा एक्स्ट्रा ले लीजिए। हाफ टी स्पून गरम मसाला, स्वाद अनुसार नमक, डीप फ्राई के लिए ऑयल। रेसिपी शुरू करेंगे। फर्स्ट एक मिक्सर जार लेके उसमें ये भिगो के निचोड़ दी हूँ मैं सोया चंक्स और डाल देंगे। मैं आधे डाल रही हूँ, मिक्सर जार में पूरे नहीं आएंगे इसलिए। हरी मिर्च, अदरक लहसुन, आप चाहे तो पेस्ट भी डाल सकते हैं। ये फ्रेश डालने से इसका अच्छा सा रहेगा फ्लेवर। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और इसमें ऐड कर देंगे धनिया पत्ता, पुदीना। थोड़ी धनिया पत्ता बचा के रख लेंगे लास्ट में डालने के लिए। डाल के अब इसको पीस देंगे दरदरा सा इसी तरह। देखो अब एक मिक्सिंग बाउल में निकाल देंगे। ये बचे हुए भी थोड़ा सा नमक ऐड करके पीस देंगे। सोया चंक्स को भी ऐड करके एक गरम मसाला ऐड कर देंगे। अब इसमें बची हुई धनिया पत्ता, कटी हुई प्याज अब ऐड कर देंगे। ये बेसन थोड़ा डाल लेंगे बाइंडिंग के लिए, ज़रूरत पड़ने पर और थोड़ा यूज़ कर देंगे। डालने के बाद अच्छा सा मिक्स कर देंगे। देखो इसी तरह मिक्स करने के बाद थोड़ा कम लग रहा है, मैं और थोड़ा बेसन डाल रही हूँ इसमें, बचा हुआ डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसी तरह बनने के बाद अब कबाब बनाएंगे। स्टिक लेके इसी तरह शेप दे देंगे इसको। चाहे तो कोई भी शेप में बना सकते हैं।
इसी तरह थोड़े कबाब बनाऊंगी मैं। एक कबाब डीप फ्राई करके दिखाऊंगी और एक शालो फ्राई करके भी दिखाऊंगी। एक कबाब हम डीप फ्राई करेंगे। इसी तरह थोड़े कबाब बना ली हूँ। अब शालो फ्राई करने के लिए ये शेप दे देंगे। वो वाला शेप नहीं दे सकते हैं शालो फ्राई करने के लिए, तो इसी तरह शेप दे देंगे जो टिक्कियों के शेप में। इसी तरह बनाने के बाद ये पूरे रेडी हो गए ही। अब ये फ्राई कर देंगे। एक पैन लेके गैस को ऑन करके पैन गरम होने के बाद ऑयल डाल देंगे डीप फ्राई के लिए। ऑयल गरम होने देंगे। ऑयल को ज़्यादा गरम नहीं होना है, नहीं तो ये कबाब जल जाएंगे। मीडियम फ्लेम पे रख के गरम कर लीजिए और जितने आएंगे उतने ऑयल में ये कबाब डाल के लो फ्लेम पे रख के 10 से 12 मिनट तक फ्राई कर देंगे। चलाते हुए पूरे साइड्स को पलटते हुए अच्छा सा कलर आने तक डीप फ्राई कर देंगे। चलाते रहना है आपको बीच बीच में, नहीं तो एक ही साइड जल जाएंगे ये। लो फ्लेम पे रख के ही डीप फ्राई करना है, नहीं तो ऊपर से कलर जल्दी ही चेंज हो जाएंगे और अंदर कच्चे रहेंगे। देखो ये अच्छा सा कलर चेंज हो गई ही, इसको प्लेट में निकाल देंगे। इसी तरह बाकी कबाब भी डीप फ्राई कर देंगे। ये पूरे मैं डीप फ्राई कर दी हूँ। इसी तरह आप डीप फ्राई नहीं चाहे तो शालो फ्राई भी कर सकते हैं। अब इसे शालो फ्राई कर देंगे। इसके लिए पैन निकाल लीजिए और दूसरा पैन रख लेंगे। ऑयल थोड़ा डाल लेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। अब ये कबाब को रख देंगे पैन पे। अब दोनों साइड कलर चेंज होने तक 10 से 12 मिनट तक पलटते हुए शैलो फ्राई कर लेंगे। देखो अच्छा सा कलर चेंज होने लगी हैं ये। इसी तरह शैलो फ्राई करके निकाल देंगे। बन गए ही दो तरीके के सोयाबीन कबाब। आप नॉनवेज नहीं खाते हो तो इसी तरह सोयाबीन से कबाब बना के खा सकते हैं। ये मटन जैसे ही लगेंगे, ज़रूर ट्राई करके देखिए। दो तरीके के कबाब। अब ऑयल कम खाएंगे तो शैलो फ्राई करके बना लीजिए। कैसी लगी फ्रेंड्स आज की रेसिपी? मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आएगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, मुझे कैसी लगी कि रेसिपी बता दीजिए। अब तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। Thank you for watching.